Hello everyone, welcome to Success with Rai Academy daily ten synonyms की सीरीज में आज आपका पार्ट 25 है। इससे पहले 24 पार्ट बनाए गए हैं जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे वहां से देख सकते हैं। जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं वो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, फर्स्ट Synonyms है हमारा एरोमेटिक। एरोमेटिक का हिंदी अर्थ होता है खुशबूदार, खुशबूदार। अब इसके ऑप्शंस को देख लेते हैं। इसका फर्स्ट ऑप्शन है स्टिंकिंग, यानी कि इसका हिंदी अर्थ होता है जो स्मेल करता हो, बदबूदार। सेंटिमेंटल, इसका मतलब होता है भावुक। फ्रेग्रेंट, इसका हिंदी अर्थ होता है सुगंधित। और हमारा फोर्थ ऑप्शन है क्रिपल्ड, इसका हिंदी अर्थ होता है विकलांग। एरोमेटिक का हिंदी अर्थ होता है खुशबूदार, और अगर हम ऑप्शंस में देखें तो फ्रेग्रेंट का ही हिंदी अर्थ होता है सुगंधित, तो ये इसका नियरेस्ट Synonyms हो जाएगा और ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसलिए third option is right answer. Next Synonyms पर आते हैं एम्बिट। एम्बिट का हिंदी अर्थ होता है सीमा। इविक्शन, इसका हिंदी अर्थ होता है निष्कासन। स्कोप, स्कोप का हिंदी अर्थ होता है क्षेत्र। रिस्ट्रिक्शन, रिस्ट्रिक्शन का हिंदी अर्थ होता है बंधन। और बैरियर, इसका हिंदी अर्थ होता है बाधा। अगर हम एम्बिट के हिंदी अर्थ सीमा को देखें तो यही अर्थ स्कोप यानी कि सेकंड ऑप्शन का होता है, इसका हिंदी अर्थ होता है क्षेत्र, तो सबसे नियरेस्ट Synonyms इसका हो जाएगा स्कोप और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। Second option is right answer. Next Synonyms पर आते हैं एंथुजियास्टिक, इसका हिंदी अर्थ होता है उत्साही। अब इसके ऑप्शंस को देख लेते हैं। एंग्री, एंग्री मतलब होता है क्रोधित। सेकंड है एक्साइटेड, इसका मतलब होता है उत्साह या उत्साही। नॉइजी यानी कि शोर, और वायलेंट यानी हिंसा करने वाला, हिंसा करने वाला। अब यहाँ पर अगर हम नियरेस्ट Synonyms देखें तो हमारा सेकंड ऑप्शन इसका नियरेस्ट Synonyms होगा, क्योंकि एक्साइटेड का भी हिंदी अर्थ होता है उत्साह या उत्साही, तो हमारा सेकंड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट Synonyms पर आते हैं क्विल। क्विल का हिंदी अर्थ होता है वश में करना।
ऑप्शंस को देख लेते हैं। पोस्टपोन यानी कि टालना, अवॉइड यानी नज़रअंदाज करना, कंप्लेन, कंप्लेन का मतलब होता है शिकायत करना, और फोर्थ ऑप्शन है सुप्रेस, इसका हिंदी अर्थ होता है दबाना। अगर हम यहाँ क्वेल के हिंदी अर्थ वश में करना को देखें तो हमारा यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन यानी कि दबाना, आप किसी को वश में करते हैं या फिर उस पर प्रेशर डाल के उसको अपनी तरफ खींच लेते हैं, उसे बोलते हैं सप्रेस यानी कि दबाना। तो फोर्थ ऑप्शन इसका नियरेस्ट Synonyms हो जाएगा और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट Synonyms पर आते हैं। ओमिनस, इसका हिंदी अर्थ होता है अशुभ संकेत। अब इसके ऑप्शंस को देख लेते हैं। पॉइजनस, इसका हिंदी अर्थ होगा विषैला। सेकंड है फॉरेगन, इसका हिंदी अर्थ होगा आगे होना। फॉरबोडिंग, इसका हिंदी अर्थ होगा अशुभ संकेत यानी कि जो अमंगल हो, और बैड मतलब होता है बुरा। तो यहाँ पर ओमनियस का हिंदी अर्थ अशुभ संकेत होता है, वही अर्थ फॉरबोडिंग का भी होता है, अमंगल यानी कि निगेटिव सेंस में होता है। तो यही इसका राइट आंसर यानी कि नियरेस्ट Synonyms हो जाएगा। Third option is right answer. Misfortune, इसका हिंदी अर्थ होता है दुर्भाग्य। अब इसके ऑप्शंस को देख लेते हैं। माइजरी यानी कि कष्ट, पोवर्टी यानी गरीबी, इल लक यानी कि दुर्भाग्य, सैडनेस यानी कि दुखी। यहाँ पर मिसफॉर्च्यून का हिंदी अर्थ है दुर्भाग्य, वही अर्थ इल लक यानी कि दुर्भाग्य, इसका भी हिंदी अर्थ होता है। तो नियरेस्ट Synonyms इसका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट Synonyms पर आते हैं। नेक्स्ट Synonyms है हमारा इनडोमिटेबल, यहाँ पर ई होगा, ये आर की जगह पर यहाँ पर ई होगा। इनडोमिटेबल, इसका हिंदी अर्थ होता है ना बदलने वाला, ना बदलने वाला। अब इसके ऑप्शंस को देख लेते हैं। इनएक्टिव, इनएक्टिव का हिंदी अर्थ होता है निष्क्रिय। सेकंड है हमारा अथॉरिटेटिव, इसका हिंदी अर्थ होता है आधिकारिक।
रिबिलियस, इसका हिंदी अर्थ होता है बागी। और फोर्थ ऑप्शन है हमारा अनकॉन्क्यूरेबल, इसका हिंदी अर्थ होता है अडिग। तो यहाँ पर इनडोमिटेबल का हिंदी अर्थ होता है ना बदलने वाला, वही अर्थ यहाँ पर अनकॉन्क्यूरेबल का होता है अडिग, यानी कि जो नहीं बदलता है। तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट Synonyms पर आते हैं। लग, इसका हिंदी अर्थ होता है घसीटना। ऑप्शंस को देख लेते हैं। ड्रैग, ड्रैग मतलब होता है खींचना। डिनाउंस मतलब होता है आरोप लगा देना। डिक्लाइन मतलब होता है पतन, पतन यानी कि जब कोई चीज खत्म होने लगती है। डिग्रेड, इसका हिंदी अर्थ होता है नीचा दिखाना। यहाँ पर लग का हिंदी अर्थ होता है घसीटना, और अगर हम ड्रैग के हिंदी अर्थ को देखें खींचना या घसीटना होता है, तो इसका नियरेस्ट Synonyms हो जाएगा ड्रैग, यानी कि first option is right answer. Next Synonyms पर आते हैं। लेविटेट, इसका हिंदी अर्थ होगा उड़ जाना। ऑप्शंस को देख लेते हैं। फ्लोट, फ्लोट मतलब होता है बहना या फिर उड़ जाना, इसका भी अर्थ होता है। डांस मतलब होता है नृत्य। वेवर मतलब होता है लहराना। हरास मतलब होता है परेशान करना। यहाँ पर राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन, क्योंकि इसका हिंदी अर्थ होता है बहाना या फिर उड़ जाना, मतलब कि इसका सेंस भी लिविटेट के अर्थ में होता है, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट Synonyms है हमारा रेनक्योर, इसका हिंदी अर्थ होता है विद्वेष या शत्रुता। अब इसके ऑप्शंस को देख लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा प्रेजुडस, प्रेजुडस का हिंदी अर्थ होता है पक्षपात। इनमिटी, इसका हिंदी अर्थ होता है शत्रुता। थर्ड ऑप्शन है डिसअपॉइंटमेंट यानी कि निराशा। और फोर्थ ऑप्शन है हमारा हेटर्ड यानी कि घृणा। यहाँ पर हमारा राइट आंसर दो ऑप्शन हो रहे हैं, एक तो एनमिटी और हेटर्ड, लेकिन यहाँ पर सेकंड ऑप्शन नियरेस्ट है इसका, इसलिए राइट आंसर सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। तो ये आज के टेन Synonyms थे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।